Hello everyone, good morning India. आप सभी लोगों का स्वागत है आपके इस चैनल पे। तो आज का अपना जो टॉपिक है कि ए, कैसे Attentive रहा जाए। तो मेरे को लगता है कि बहुत लोग मेरे से पूछते हैं कि सर Attentive कैसे रहे, स्मार्टनेस वाला पार्ट क्या होता है। मैं बोल रहा हूँ कि जब भी आपको अपने कंपटीशन का बहुत केयर होना चाहिए। मतलब कई बार लोग बोल सकते हैं कि इसको नीड नहीं है, लेकिन मेरे को लगता है कि प्रेजेंट टाइम में आपको पता होना चाहिए। आप अगर किसी प्रोडक्ट पे काम कर रहे हो तो आपको पता रहना चाहिए कि कॉम्पिटिटर का जो प्रोडक्ट है वो कैसा है। अगर आप एस्पिरेंट है तो आपको पता होना चाहिए कि आपका कंपटीशन कितने लोगों के साथ है और कितने लोगों का कंसेप्ट कैसा हो रहा होगा। इसलिए हम टेस्ट सीरीज देने की बात क्यों करते हैं, क्योंकि हमको पता रहना चाहिए कि हमारा जिनके साथ कॉम्पिटिशन है उनका उनका प्रिपरेशन कैसा है। अगर आप टीचिंग फील्ड में हो तो आपको पता रहना चाहिए कि आपके सब्जेक्ट को कौन कौन अच्छा डील करते हैं, आपके गुड कॉम्पिटिटर कौन कौन है जो सब्जेक्ट को बेहतरीन टाइप से हैंडल करते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। आपका अगर इंस्टीट्यूट है, जैसे GATE ACADEMY इंस्टीट्यूट है, तो हमें को पता होना चाहिए कि और कौन कौन से इंस्टीट्यूट है जिनको साल सालों से जो लोग डील कर रहे हैं, जो लोग ऑफलाइन भी पढ़ाते थे, जिनका जिनका ट्रस्ट भी बहुत अच्छा है, उनके साथ जब हमारा कंपटीशन होता है तो हम अपने आप को कैसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हमारा नेगेटिव पॉइंट क्या है, हमारी वीकनेस कहाँ पे है, कौन से जगह पे हम वीक पड़ रहे हैं, कौन सा ऐसा सब्जेक्ट है, कौन से ऐसे एक या दो सब्जेक्ट है जिन पे हमसे भी भारी कोई है। तो हमको हमारे हर पॉइंट पे काम करना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट नहीं कि मेरा स्ट्रॉन्ग जोन क्या है, ये इंपॉर्टेंट नहीं कि मेरे दस सब्जेक्ट में से GATE ACADEMY के सात या आठ सब्जेक्ट इंडिया के बेस्ट है, लेकिन दो जो है दो सब्जेक्ट में और कोई भी बेस्ट है हमसे ज़्यादा। तो इंपॉर्टेंट ये है कि वो दो जो सब्जेक्ट है वो अगर हमसे ज़्यादा कोई बेस्ट है तो हमको उस पर फोकस करना चाहिए कि और वो कैसे बेटर हो सके करके। क्योंकि क्योंकि आप अगर दो सब्जेक्ट को बोलोगे कि ठीक है ओवरऑल तो हम ही बेस्ट है, तो फिर कोई ना कोई फिर वो धीरे धीरे वो दो नहीं तीन होंगे, तीन नहीं चार होंगे, और एक दिन आप बेस्ट का तमगा आपसे छीन लिया जाएगा। वैसे एस्पिरेंट होता है कि आपका उसका सब्जेक्ट बहुत बेस्ट है, कुछ दो चार सब्जेक्ट अच्छे हैं, लेकिन उसकी जो वीक जोन है उस पर उसको फोकस करना चाहिए कि मेरा वीक सब्जेक्ट कौन सा है। क्योंकि जब कॉम्पिटिशन बिग लेवल में होगा तो आपके वीक जोन पे वार किया जाएगा, आपके वीक जोन रिजल्ट को डिसाइड कर देंगे। एक बहुत अच्छा स्कोर आपके वीक जोन से निकलता हुआ आएगा, आपको पता होना चाहिए। तो Attentive और स्मार्टनेस क्या है, आपके पास एक एस्पिरेंट के लिए ज़रूरी है कि वो अपने वीक जोन पे काम करे, वो हर दिन अपने आप को मोटिवेट करे। क्योंकि क्योंकि अगर वो तीन दिन से पढ़ नहीं रहा होगा तो लाखों लोग जो है वो तीन दिन से पढ़ रहे होंगे, तीस घंटा पढ़ डाले होंगे। जिस समय वो इंजॉय कर रहा होगा, जिस समय वो दस घंटा सो रहा होगा, उस समय कोई व्यक्ति रात भर पढ़ा होगा। जिस समय वो अपने बर्थडे पार्टी इंजॉय कर रहा होगा, किसी फ्रेंड के साथ रात भर पार्टी कर रहा होगा, उस समय कोई व्यक्ति पिछले दो दिन से सोया नहीं होगा। तो कॉम्पिटिशन आपका बिग है, आप आप इतने नॉर्मल ट्रीट नहीं कर सकते हो अपने कंपटीशन को। सिमिलरली जैसे हम किसी प्रोडक्ट के बारे में बात करते हैं तो आपको अपने प्रोडक्ट के बारे में पता होना चाहिए कि आपका प्रोडक्ट का कंपटीशन बिग है, तो आप ऐसे नॉर्मल नहीं ले सकते। कभी कभी लोग नॉर्मल क्यों लेते? देखो नोकिया क्यों, नोकिया Attentive नहीं था। नोकिया नहीं सोचा कि मेरी क्या प्रॉब्लम है, नोकिया सोचा कि सबसे डोमिनेटिंग मैं ही हूँ, पूरे लोग नोकिया यूज करते हैं। उसको पता ही नहीं चला कि लोग कब उस फ़ोन को स्विच करके दूसरे फ़ोन में आ गए, क्योंकि वो न्यू टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट नहीं कर पाए।
न्यू टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट नहीं कर पाया, पूरा मार्केट से गायब हो गया। तो इसलिए नहीं कि वो खराब था, इसलिए क्योंकि वो Attentive नहीं था। वो अपने कॉम्पिटिटर को ना इग्नोर किया या कॉम्पिटिटर को उतना फोकस नहीं किया या वो अपने कॉम्पिटिटर लोगों को उतनी वैल्यू नहीं दिया, ये उसका नेगेटिव पॉइंट था। यकीन मानिए ये उसका नेगेटिव पॉइंट था। तो आप अगर अपने कॉम्पिटिशन को कहीं पे भी हो, आप आप प्रोफेशनली हो, आप एस्पिरेंट हो, आप किसी भी जगह पे हो, आज के डेट में अगर आप कंपटीशन को अगर कॉम्पिटिटर को कंपटीशन को अगर केयर नहीं करेंगे, इग्नोर करेंगे, तो आप भी इग्नोर हो सकते हो और आप भी आउट ऑफ the market हो सकते हो। तो you should be take care for that, यकीन मानिए। और ईजी नहीं है हमेशा Attentive रहना। लोग बड़े जल्दी कंफर्ट जोन को ढूंढते रहते हैं और कंफर्ट जोन में जब जैसे ही आप घुसते हो तो आप आउट ऑफ the competition हो सकते हो, याद रखिएगा। Comfort zone is good, but याद रखिएगा कि आप अपने कॉम्पिटिटर को इग्नोर मत करो, किसी भी कीमत पे इग्नोर मत करो। आप कितने भी आगे हो, जैसे GATE ACADEMY लीड करता है, हम कितने भी आगे, लेकिन हम फिर भी कॉम्पिटिटर को कभी भी इग्नोर नहीं करते और नहीं करना चाहिए किसी को भी, ठीक है। यही एक सीक्रेट है GATE ACADEMY की सक्सेस का और मेरे सक्सेस का, ठीक है। चलो ऐसे इंजॉय करते रहिए। Okay, thank you, love you all.